om shanti. आज की तारीख है 25/4/2023, 25 अप्रैल 2023। आज के बाबा के मधुर मुरली का मुख्य सार है, मीठे बच्चे तुम घर बैठे वंडरफुल रूहानी यात्रा पर हो। तुम्हारी है बुद्धि की यात्रा। कर्म करते इस यात्रा में आगे बढ़ते रहो तो पावन बन जाएंगे। तुम बुद्धि से अपने शांति धाम परम धाम की जब यात्रा करते हो, बाबा को याद करते हो, बाबा की याद की यात्रा पर रहते हो, शिव बाबा को याद करते हो, तो बाबा कहते हैं इस कर्म करते इस यात्रा में आगे बढ़ोगे तो पावन बन जाएंगे। प्रश्न है aaj ki murli से, इस ज्ञान मार्ग में पेचदार तथा महीन बातें कौन सी हैं जो तुम बच्चे अभी ही सुनते हो? उत्तर, तुम जानते हो हम सभी मेल अथवा फीमेल एक शिव परमात्मा की सजनिया आत्माएं हैं। साजन है एक परमात्मा, फिर जिस्म के हिसाब से हम शिव बाबा के पोत्रे और पोत्रियां हैं। हमारा उनकी प्रॉपर्टी पर पूरा पूरा हक लगता है। हम 21 जन्मों के लिए सदा सुख की प्रॉपर्टी बाबा से लेते हैं। तो ये बड़ी महीन बातें हैं, बड़ी पेचदार बातें हैं जो तुम बच्चे अभी सुनते हो कि बाबा हमें 21 जन्म सतयुग त्रेता सुख का वर्षा देते हैं, सुख की प्रॉपर्टी देते हैं। जहाँ सुख ही सुख होगा, दुख का नाम नहीं होगा। तो ऐसी दुनिया में भाग्य बनाने की बाबा हमें प्रॉपर्टी देते हैं। गीत है aaj ki murli से, हमारे तीर्थ न्यारे हैं। धारणा के लिए मुख्य सार है पहली पॉइंट, बाबा समान शीतल बन ज्ञान छीटा डाल मनुष्य आत्माओं को भी शीतल बनाने की सेवा करनी है। जैसे शिव बाबा ने हम आत्माओं पर ज्ञान का छीटा डाल, ज्ञान का दिव्य प्रकाशवर हमें पावन बनाया, ऐसे तुम्हें भी अन्य मनुष्य आत्माओं को शीतल बनाने की सेवा करनी है। दूसरी पॉइंट है, बाबा की मिल्कियत को याद कर अपार खुशी में रहना है। रूहानी धंधा कर विश्व की बादशाही लेनी है। बाबा हमें इतना सुख देंगे, सुख का वर्षा दे रहे हैं, 21 जन्म खुशियों का वर्षा दे रहे हैं, सुख का वर्षा दे रहे हैं, तो अपार खुशी में रहना है। रूहानी धंधा कर विश्व की बादशाही लेनी है। बाबा के सरुद्र ज्ञान यज्ञ में सहयोगी बनकर विश्व की बादशाही लेनी है। वरदान है aaj ki murli से, समीप संबंध और सर्व प्राप्ति द्वारा सहज योगी बनने वाले सर्व सिद्धि स्वरूप भव। जो बच्चे सदा समीप संबंध में रहते हैं और सर्व प्राप्तियों का अनुभव करते हैं, उन्हें सहज योग का अनुभव होता है। वे सदा यही अनुभव करते हैं, मैं हूँ ही बाबा का। उन्हें याद दिलाना नहीं पड़ता कि मैं आत्मा हूँ, मैं बाबा का बच्चा हूँ, लेकिन सदा इसी नशे में प्राप्ति स्वरूप अनुभव करते हैं। सदा श्रेष्ठ उमंग, उत्साह और खुशी में एक रस रहते हैं, सदा शक्तिशाली स्थिति में रहते हैं, इसीलिए सर्व सिद्धि स्वरूप बन जाते हैं। उन्हें सदा ही बाबा के याद का नशा रहता है, इसीलिए सर्वसिद्धि स्वरूप बन जाते हैं। स्लोगन है aaj ki murli से, रूहानी शान में रहने वाले, अपने को आत्मा समझकर बाबा को याद करने वाले कभी हद की छोटी मोटी शान मान में आ नहीं सकते कि मुझे मान दे, मुझे शान मिले, इसमें आ नहीं सकते। aaj ki murli से सम्मान का अभ्यास करेंगे। मैं देव कुल की आत्मा हूँ या फिर मैं सतयुगी देवता हूँ, इन दोनों में से कोई अभ्यास करेंगे और अपने देवी संस्कारों को इमर्ज करेंगे। देखेंगे मैं आत्मा जब सतयुग में थी तो मेरे क्या क्या देवताई संस्कार थे, उन संस्कारों को इमर्ज करते रहेंगे। मैं देवकुल की आत्मा हूँ। एक मिनट के लिए चारों ओर से ध्यान हटा, याद में बैठेंगे उस परमात्मा की। अविनाशी ज्ञान रत्नों को धारण किए हुए मैं आत्मा, इन ज्ञान के रत्नों से स्वयं को ज्ञान स्वरूप बना रही हूँ। बाबा की श्रीमत मुझ आत्मा की पहली प्राथमिकता है। बाबा की श्रीमत पर चलने वाले, बाबा की एक एक मत को धारण करने वाले मैं आत्मा मास्टर ज्ञान स्वरूप आत्मा हूँ। परम धाम से, परमात्मा शिव से, उस शक्तियों के सागर से, शक्तियों का दिव्य प्रकाश मुझ आत्मा में समाता जा रहा है। मैं आत्मा इस संसार की सबसे अधिक शक्तिशाली आत्मा बन गई।
बाबा के शक्तिशाली सकाश को स्वयं में धारण करें। भरती जा रही हूँ मैं आत्मा शक्तियों से स्वयं को। मेरी एक एक कर्मेंद्रिय शक्तिशाली बन गई। मैं शक्ति स्वरूप आत्मा हूँ। मैं मास्टर सर्वशक्तिमान आत्मा हूँ। मेरा बाबा ही मेरा संसार है। मेरा बाबा ही इस जीवन का आधार है। मेरा शिव बाबा ही मेरे इस जीवन का आधार है। कुछ देर बुद्धि को स्थिर करें परम धाम में।